बिग बॉस के घर में नई वाइल्ड कार्ड एंट्री होते ही पुराने सदस्यों की हालत खराब हो गई है और इन में सबसे ज़ादा कोई परिशान हुआ है तो वो है शेहनाज गिल हिमानशी खुराने के एंट्री होने के बाद जैसे शेहनाज गिल चीक चीक कर रो रही थी उससे दर्शकों के मन में कई सारे सवाल उठ रहे हैं कि आखिर किसी के आने पर ऐसे कौन रोता है शेहनाज की इस हरकत के बाद अब लोग ये समझने लगे हैं कि दाल में बहुत जादा कुछ काला है हिमानशी के आने के बाद से शेहनाज को इस बात का डर लगने लगा है कि कहीं वो एक्सपोज न हो जाएं क्योंकि हिमानशी और शेहनाज के बीच घर में आने से पहले भी बहुत बड़ी लड़ाई हो चुकी है इसलिए हिमानशी को शेहनाज की सारी असलियत पता है वहीं शेहनाज का ओवर कॉन्फिडेंस अब उन पर ही भारी पढ़ने लगा है सुमबार के एपिसोड में हिंदुस्तानी भाव अपने एंटरेटेन्मेंट से सभी घरवालों का दिल जीत लेंगे उनके आने से घर का पूरा माहौल बदल गया है लेकिन हिंदुस्तानी भाव को ऐसा देख कर अगर कोई घर में सबसे ज़्यादा दुखी है तो वो हैं शेहनाज गिल अब शेहनाज गिल को इस बात का डर्स अता रहा है कि कोई घर में उनकी जगा न ले ले इसलिए आज होने वाले नॉमिनेशन में शेहनाज हिंदुस्तानी भाव को नॉमिनेट कर देंगी और सबसे कहेंगी कि इस घर की सबसे बड़ी एंटरेनर वो है शेहनाज कहेंगी कि मेरे से बड़ा एंटरेनर ना इस घर में कोई है और ना ही कोई होगा शेहनाज की इस हरकत से घर वाले भी हैरान रह जाएंगे वहीं हिंदुस्तानी भाव के तेबर भी अब शेहनाज पर गर्म हो जाएंगे फिलाल आपको क्या लगता है क्या शेहनाज आप ओवर कॉन्फिडेंट होती जा रही है अपने राय हमें कमेंट में दीजिए और बिग बॉस से जोड़ी ऐसी ही अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए